ILTS में finideas की फी क्या होगी, व्हाट दे चार्ज? अगर आपका पोर्टफोलियो एक करोड़ से कम का है तो केवल पचहत्तर पैसा, point seventy five percent six month के लिए हम चार्ज करते हैं। करोड़ का पोर्टफोलियो टच होते हैं ये फी और रिड्यूस होकर सिक्सटी टू पैसा हो जाती है, और पांच करोड़ का पोर्टफोलियो टच होते हैं ये फी और रिड्यूस होकर पचास पैसा हो जाती है। मतलब क्या हुआ, मानो आपने एक लॉट का काम किया नौ लाख रुपए का, तो आपको सेवेंटी फाइव पैसे की फी लगी, इसका मतलब हुआ छह हजार सात सौ पचास रुपए प्लस जीएसटी। कितने महीने की? छह महीने की। तो ओवरऑल मंथली फी क्या हुई? केवल इलेवन हंड्रेड रुपी। और ये इलेवन हंड्रेड रुपी की फी में आपको क्या-क्या मिल गया? आप कौन सा प्लान चूज करोगे, कितना एक्सपोजर लोगे, पोर्टफोलियो की एडवाइजरी, कौन सी स्ट्राइक सिलेक्ट करोगे, एक्सपायरी, क्वांटिटी, कब ट्रेड एग्जिट करना है, कब एंट्री करना है, कैसे ट्रेड को मैनेज करोगे, शिफ्ट करोगे, रोल ओवर करोगे, एम टू एम कैसे हैंडल करोगे, टैक्स के related report, position related report, performance report, सब कुछ आपको इसमें मिल गया। Thank you.